नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देखिएगा, यदि आप लोग अपनी हथेली का विश्लेषण करवा के और उसका वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सअप नंबर दे रहा हूँ, आप उस पर संपर्क कर सकते हैं और अपनी हथेली का विश्लेषण करवा के उसका विधिवत तरीके से वीडियो बनवा सकते हैं। प्रस्तुत हथेली एक फीमेल हथेली है, महिला है और महिला की हथेली यहाँ पे हम आज विश्लेषण इसका कर रहे हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, ये जो भाग है ये मन का कारक होता है और ये चंद्रमा होता है। ये भगवान शिव के गण हैं और हमारे जो जीवन है सत्तर परसेंट इसका अधिकार है जीवन पर, और मन को पूरी रूप से यही हैंडल करता है। यहाँ पे ये अनबैलेंस है, पूरी तरह से बैलेंस अवस्था में नहीं है। देखिएगा इस प्रकार से जो है ये यहाँ पे बना है, ये सब क्षेत्र ठीक है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये अनबैलेंस अवस्था में आ गया है। और जब हमारा चंद्रमा अनबैलेंस होता है, पूरी तरह से बैलेंस अवस्था में नहीं होता है, तो कहीं ना कहीं ये मन को विचलित करता है, भटकाता है, मन गड़बड़ रहता है। ऐसे में ये कहीं ना कहीं मानसिक परेशानी से ग्रसित करता है व्यक्ति को, और ज़्यादा होने बैठ जाए तो भावुकता भी देता है। अभी ये कहीं ना कहीं इन चीज़ों को छोटे रूप में आपके अंदर दे रहा है, मन को विचलित कर रहा है, मन को गड़बड़ रख रहा है, मानसिक परेशानी से ग्रसित कर रहा है, भावुकता बहुत ज़्यादा देता हुआ दिखाई दे रहा है, या कहीं ना कहीं इमोशनली भी थोड़ा परेशान कर रहा है। और चंद्रमा इस प्रकार से हो, अनबैलेंस अवस्था में हो, तो कहीं ना कहीं मन अच्छा नहीं रहता है। और जब मन खराब हो ना तो चीज़ें ठीक से नहीं हो पाती हैं। और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। देखिएगा अगर मन सही नहीं होगा तो इसका जो असर है वो हमारे पेट पे पड़ेगा, तो पेट की दिक्कतें भी हमें धीरे-धीरे आने बैठ जाती हैं। और कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति को ज़्यादातर मामले में माँ का सुख कम मिलता है और नींद आने में कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। चंद्रमा ढैया में बैठता है, या तो ढाई महीने तक या ढाई वर्षों तक अपना प्रभाव देता है। कहीं ना कहीं जो है आपको ढाई वर्षों तक ये अपना प्रभाव देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन इसका मैं बहुत सुंदर उपाय दूंगा, अगर आप उसको करते हैं तो ये बहुत ही जल्दी लगभग साढ़े तीन चार महीने में ही अपना प्रभाव छोड़ देगा और आप, आपका मन एक व्यवस्थित रहने बैठ जाएगा। ये बहुत सुंदर चीज करेगा। अब देखिएगा, हमारी हथेली में दो आचार्य बैठते हैं। जो हमारी ये इंडेक्स की फिंगर है ना, इसके नीचे का जो ये भाग है, ये जुपिटर का माउंट होता है। ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं। ये आचार्य बृहस्पति जी हैं, देवताओं के गुरु हैं। और गुरु की जो पदवी होती है वो सबसे ऊपर होती है। राजा से भी ऊपर अगर कोई चीज़ है वो गुरु है। इस संसार में गुरु से बड़ा कोई नहीं है। ईश्वर की प्राप्ति भी हमें तब होती है, आत्मतत्व भी हमें तब मिलता है जब हमें जो है गुरु की शिक्षा मिले, गुरु का ज्ञान मिले। तो गुरु की पदवी हर जगह से बहुत बड़ी है और ये देवताओं के गुरु हैं। हमारी हथेली में बैठने वाले ये प्रथम आचार्य हैं, लेकिन आचार्य हैं, गुरु हैं। दूसरा अगर आप देखेंगे, ये हमारा अंगूठा है, आपका अंगूठा एक ही होता है सबका, अलग-अलग उसका वो होता है, पर अंगूठा एक ही जगह पे रहता है। और इसके नीचे वाला जो ये भाग है, ये वीनस का माउंट है। ये भी गुरु हैं और हमारी हथेली में बैठने वाले सेकंड आचार्य हैं। ये देवताओं के गुरु हैं तो ये दैत्यों के आचार्य हैं, शुक्राचार्य जी। लेकिन ये भगवान शंकर के शिष्य भी हैं, तो इनकी महत्ता बहुत ज़्यादा है हमारी हथेली में। यहाँ पे इस हथेली में आप देखेंगे, भले ही चंद्रमा थोड़ा खराब है, अनबैलेंस है, लेकिन दोनों आचार्य विधिवत तरीके से सुंदर रूप में दिखाई दे रहे हैं, बहुत अच्छे रूप में बलाबल स्थिति में है। तो ऐसे स्थिति में कहना ही क्या, अगर चाहे आप पुरुष हैं या महिला हैं और दोनों गुरु इस प्रकार से बली हैं, तो निश्चित रूप से ऐसे जो जातक या जातिका होती है उनका चेहरा बहुत सुंदर रहता है। उनके चेहरे को देखकर कोई भी उस उनकी तरफ आकर्षित हो जाएगा, ऐसा दिव्य चेहरा ये गुरु देते हैं। और मुस्कान जबरदस्त होती है ऐसे लोगों को। ऐसे लोगों की लोग जो है औरों को अपनी तरफ आकर्षित करने वाले होते हैं। और साथ में गुरु और जो है शुक्राचार्य दोनों बली हों और हथेली की जो रंगत है, खूबसूरती है, ये खूबसूरती एक दिव्य रूप लिए हुए हो जैसे आपकी हथेली में है, तो ऐसा व्यक्ति जो है प्रेमी भी होता है, मनी छल कपट से दूर रहने वाला, किसी के प्रति भी द्वेष की भावना कम रखता है, नहीं रखता है ज़्यादातर। तो ये स्थिति आपके अंदर दोनों गुरु दे रहे हैं, गुरु बृहस्पति और यहाँ पे जो है शुक्राचार्य जी दे रहे हैं।
आपने दो तीन सवाल किए हैं। एक सवाल आपने किया कि आगे मेरी प्रोफेशनल लाइफ कैसे रहने वाली है और धन की स्थिति कैसी रहने वाली है। तीसरा परिवार से संबंधित है। सबसे पहले उन्हीं पे चलते हैं और फिर जो है और चीज़ों को देखते हैं, ठीक है ना। देखिएगा यहाँ पे जो आपकी करियर और धन की रेखा है, धन और करियर की रेखा, इसी से प्रोफेशनल लाइफ का पता चल जाएगा। यहाँ से निकल करके ये सीधी जा रही है, लेकिन एकाएक यहाँ पे हृदय की लकीर पे समाहित हो रही है। इस प्रकार से आप देखेंगे। और फिर यहाँ से जो है एक रेखा जा रही है, सीधी है, ये बहुत सुंदर है। और जब ये रेखा जा रही है यहाँ से, तो यहाँ पे एक शानदार साइन बन रहा है सूर्य के पर्वत पे। देखिएगा, जीवन आपका बहुत उत्तम रहेगा, लेकिन एक चीज की सावधानी रखनी है आपको। करियर और धन के मामले में एक तो जल्दबाजी में कोई डिसीजन नहीं लेंगे, दूसरी भावनाओं के वशीभूत होकर कोई डिसीजन नहीं लेगी कि भावना में आ गए और जो है डिसीजन ले लिया, ये आपके लिए जो है बहुत खराब रहने वाला है। तो ये चीज़ ना करें, अपना जैसे चले आ रहा चीज़ वैसे चलाते रहे, थोड़ा सा जो है ध्यान रखें इस चीज़ का। दूसरी बात, यहाँ से जो ये रेखा आ रही है जीवन काल के पचपनवें वर्ष से कहीं ना कहीं जो है धन के मामले में बहुत बड़ी वृद्धि की और ये दिखाई दे रहा है, और प्रोफेशनल मामले में भी बहुत ज़्यादा तरक्की करता हुआ आपका जीवन दिखाई दे रहा है पचपनवें वर्ष से। बहुत सुंदर समय यहाँ पे दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। अब सूर्य पे देखिए, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, फिर आपको पता लग जाएगा। यहाँ पे सूर्य पे देखिए, एक इस तरह से उदयमान रेखा है, एक इस तरह से उदयमान रेखा है, एक रेखा जो है इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है और एक रेखा इस तरह से जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अभी ये पूर्ण रूप से नहीं बना, लेकिन आने वाले समय में ये पद्म का चिन्ह के रूप में जो है समाहित हो जाएगा। तो ये इसका असर जो है पचपनवें वर्ष से आपके जीवन पर पड़ेगा। और जब ये पद्म का चिन्ह किसी व्यक्ति की हथेली में होता है तो व्यक्ति अपनी जॉब में बहुत ज़्यादा राइस तरक्की करता है एकाएक। तो पचपनवें वर्ष से बड़ी तरक्की की और ये संकेत दे रहा है यहाँ पे। जिस भी फील्ड में आप अपना करियर बनाएंगे, चाहे नौकरी करने हैं तो उसमें चलते उस फील्ड में आप टॉप लेवल तक पहुंच जाएंगे, ये निश्चित है।
दूसरा, टॉप मेस्ट हो जाएँगे, ये भी निश्चित है। दूसरा, विदेश यात्रा करना, जीवन काल में शून्य में भी हो तो भी शून्य से उठकर आखिरी पायदान को छूना, ये आपकी जिंदगी में पचपनवें वर्ष से शुरू होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको सुदृढ़ कैसा करना है, इसका मैं बहुत सुंदर उपाय दूँगा, वो विधिवत तरीके से आपको करना है। अगर आपने वो कर दिया तो निश्चित है कि जिस भी फील्ड में आप कार्य करेंगे या कर रहे हैं, टॉप लेवल तक पहुंचेंगे, ठीक है ना, टॉप मोस्ट हो जाएँगे। और विदेश में यात्रा करना, जीवन काल में शून्य में भी हो तो वहाँ से उठकर आखिरी पायदान को छू लेंगे, ये निश्चित है। नेम फेम बहुत मिलेगा, क्योंकि नेम फेम का ये कारक है। बहुत सारे लोग आपको मान सम्मान की नज़रों से देखेंगे, यहाँ पे ये साफ तरह से दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छी तरह से दिखाई दे रहा है। नौकरी कर रहे हो तो ग्रोथ का लेवल बहुत ज़्यादा रहने वाला है। व्यापार कर रहे हो तो कहीं ना कहीं जो है उसका विस्तार ब्रांड बन के रहेंगे, ये दिखाई दे रहा है। फैलाव बहुत ज़्यादा होगा, नाम यश और कीर्ति बढ़ेगी, ये यहाँ पे साफ तरह से दिखाई दे रहा है। और ये रेखा बता रही है कि कहीं ना कहीं जो है धन भी एक स्टेबल अवस्था में पहुँचने बैठ जाएगा। मन के अनुरूप धनाढ्य व्यक्तित्व आपका रहेगा। अब यहाँ पे एक चीज थोड़ा सा देखिएगा, थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा कि किस वजह से ये चीजें होंगी, ठीक है ना। देखो, जब तक ईश्वर की कृपा व्यक्ति के अंदर नहीं होती है तब तक चीजें नहीं उभर कर आती हैं, जब तक ऊपर वाले की कृपा नहीं होती है। यहाँ पे देखेंगे आपकी जो हृदय की लकीर है ये इस तरह से जारी है, आपकी मस्तिष्क की लकीर है ये इस तरह से जारी है, आपकी जीवन की लकीर है इस तरह से जारी है, करियर और धन की रेखा इस तरह से जारी है और पूर्ण रूप से एम का आकार बन रहा है, बन रहा है ना। ये केवल और केवल ये बता रहा है कि आपके जो इष्ट देव हैं, पूर्व जन्म से आपने जिनकी सेवा की है, जिनके आपने जो है शरणागति रहे हैं और मन से आपने जिनको ध्याया है, जिनकी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, वो भगवान शिव और शक्ति का संगठनात्मक ऊर्जा लिंगा है, ठीक है ना। भगवान शंकर और माँ पार्वती आपके इष्ट देव हैं। इनकी जितनी ज़्यादा शरणागति जाएँगे उतना ज़्यादा जीवन में निखरता हुआ जीवन आपका होगा, यशस्वी जीवन आपका होगा, स्टेबल जीवन आपका होगा और कहीं ना कहीं जीवन की जो खुशियां हैं उनमें चार चाँद लग जाएँगे, ये कह रहा है। दूसरी बात, कहीं ना कहीं परिवार का सुख का भोग, दाम्पत्य जीवन का सुख का भोग, या तमाम तरह की जो सुख हैं उनका भोग आप करेंगे, ये यहाँ पे हथेली आपकी बता रही है। बस केवल क्या करना है, भगवान शंकर, देखो आदि गुरु भी वही है, गुरु भी वही देते हैं, सुख भी वही देते हैं, संपन्नता भी वही देते हैं, ये चीज यहाँ पे दिखाई दे रही है। आपका जो है सवाल का जवाब मिल गया होगा। अब दूसरी चीज यहाँ पे देखेगा, परिवार को लेके जो चीजें हैं उससे संबंधित जो सवाल है वो शुक्र और जो है बृहस्पति से देखे जाते हैं। परिवार का जो सुख है वो शुक्र और बृहस्पति से देखे जाते हैं। यहाँ पे बृहस्पति ठीक है, लेकिन हल्के रूप से नीचे की ओर खिसक रहे हैं शनि की तरफ, तो कहीं ना कहीं मन के एक कोने में परिवार को लेके बहुत ज़्यादा सोच बनी हुई है और सोच इस कदर है डीपली कि उसमें हल्का सा तनाव का जो है इशारा भी दिखाई दे रहा है। लेकिन शुक्र क्या बता रहा है कि परिवार को लेके जो चिंताएं हैं वो आपको छोड़ देनी चाहिए, समय के अनुसार सभी चिंताओं का निवारण हो जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा नहीं सोचना है, आपको भगवान के ऊपर ये चीज़ें छोड़नी है और अपना कर्म निरंतर करते रहना है, अपने आप चीज़ें होती जाएंगी। दूसरा शुक्र क्या कह रहा है कि परिवार का जो सुख है, परिवार की खुशियों का जो सुख है वो समय समय पर आपको मिलता रहेगा। ये आपका शुक्र यहाँ पे कहता हुआ नजर आ रहा। अब देखिएगा इसमें बच्चों की शादी कब होगी, बच्चों का करियर कैसा रहेगा, किस करियर में वो आगे बढ़ेंगे, उनका दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, धन की स्थिति कैसी रहेगी, करियर स्टेबल रहेगा, राजयोग है कि नहीं, वो उनकी हथेली से पता चलता है, आपकी हथेली से नहीं पता चलता है। या तो मैं जानता नहीं हूँगा, वो बात अलग है, कुछ बता लेते होंगे, लेकिन अभी तक जो है, जो मैंने रिसर्च की है वो उस व्यक्ति की हथेली से पता नहीं चलता है। जिस व्यक्ति की हथेली को देखो उसके बारे में ज़्यादा पता चलता है। तो आपके बच्चों का भविष्य कैसे होगा, उनकी शादी कब होगी, करियर कैसा रहेगा, धन की स्थिति कैसी रहेगी, उनकी हथेली से पता चलेगा। आपकी हथेली से केवल ये पता चल रहा है, हाँ आपको परिवार का सुख मिलेगा, परिवार का जो है, परिवार की तरफ से खुशियां मिलेंगी और चिंता की बात नहीं रहेगी। दोनों ग्रह आपके यहाँ पे बता रही है। हाँ, चिंता आप कर रहे हैं, सोच रहे हैं उनके बारे में, वो हर माँ बाप सोचता है, तो वो बृहस्पति आपका यहाँ पे बताता हुआ नजर आ रहा है। शुक्र अगर देखें यहाँ पे, शुक्र की ही बात करें, शुक्र यहाँ पे बहुत शानदार स्थिति में है और शुक्र ऐसा पर्वत है कि जो व्यक्ति के जीवन में आकर्षण है, सौंदर्य है, वासना है और प्रेम के महत्व को ही दिखाता है। यही शुक्र के पर्वत है, सुख को दिखाने वाला शुक्र पर्वत है। देखिएगा अगर इस तरह से सुंदर शुक्र शुक्र का पर्वत हो जैसे आपका है, तो एक तो व्यक्ति का चेहरा कहीं ना कहीं, व्यक्ति की पर्सनैलिटी कहीं ना कहीं ठीक रहती है। और ऐसा जो जातक होता है, जातिकाएँ होती हैं, वो हर कार्य को और और लोगों के बजाय बेहद नाजुकता से और बड़ी खूबसूरती के साथ करते हैं। और ऐसे लोग निश्चित ही दयालु होते हैं, उदार दिल वाला होते हैं और खुले दिल से खर्च करने वाले होते हैं। ये इनकी खासियत होती है, आपकी भी है। सुंदर रूप से उठा हुआ है, विकसित है, कहीं कोई जो है गड़बड़ नहीं है। जब भाग्योदय की स्थिति आ रही है छप्पनवें वर्ष के आगे से, तो कहीं ना कहीं जो है आपके पास एक ग्लैमर लेके आ रहा है, चमक लेके आ रहा है। चमक होगी, नाम और यश ज्यादा मिलेगा, चकाचौंध रहेंगे और निश्चित रूप से जो वो ग्लैमर को अट्रैक्ट करने वाली जो टेंडेंसी है वो आपके अंदर ज़्यादा आएगी और आपको सुख का भोग ये कराएगा। तो आपको जो है चिंता करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं दिखाई दे रही है। हाँ, वर्तमान में इसके बारे में मैंने बता दिया, ये थोड़ा नेगेटिव है, चीज़ों को गड़बड़ कर रखा है। साथ में निम्न मंगल यहाँ पे बहुत ज़्यादा बैठ गया है और ये ऊर्जा का कारक है, इसका बैठना ठीक नहीं माना जाता है। ये व्यक्ति के अंदर कहीं ना कहीं तनाव की स्थिति को पैदा करता है, मन को चंद्रमा के साथ मिलकर विचलित कर रहा है। साथ में कन्फ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति ये देता है और डिसीजन लेने की क्षमता में असर डालता है और कॉन्फिडेंस लेवल को, क्रिएटिविटी को घटाता है जब ऐसा रहता है। और शारीरिक विकार उत्पन्न अगर करने बैठ जाए तो नेत्र रोग की समस्या देता है, आंखों में कमजोरी आने बैठ जाती है और कहीं ना कहीं चश्मा वगैरह चढ़ जाता है, कहीं ना कहीं ब्लड प्रेशर की समस्या भी देता है ये। कई लोगों को ये शरीर में कंपन की समस्या देता है, कभी-कभी ये शारीरिक ताकत को भी कम करता है। निश्चित रूप से शरीर की जो जोड़ है उनमें दर्द का होना, उनका काम ज़्यादा न करना, इस चीज़ को भी ये दिखाता है। तो आपको क्या करना है, मंगल के उपाय सूर्य क्रिया के साथ करना है, क्योंकि सूर्य में जो चिन्ह बन रहा हो गजब का है, अगर वो फलीभूत हो गए तो बहुत कुछ दे देगा। अब यहाँ पे हमने शुक्र की भी बात कर ली है, अब इसको भी देख लें, ये भी बहुत सुंदर स्थिति में है। ये जिस स्थिति में बैठा हुआ है, जो सुंदर भाव ये दे रहा है, ये अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था दे रहा है। ऐसी जो जातिकाएं होती हैं, जैसी आप हैं, अपने जीवन में स्वयं तो उन्नति करेंगी आप, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, एक सहयोगी बन के रहेंगे। लेकिन स्वाभिमानी, अपने क्षेत्र में अधिक से अधिक नॉलेज अर्जन करने वाले व्यक्तित्व, न्यायप्रिय वाला व्यक्तित्व। और सबसे बड़ी खूबी यहाँ पे बृहस्पति आपके अंदर दे रहा है, अपनी बातों का निर्वहन करना।
परोपकार की भावना, धार्मिक भावना आपके अंदर अच्छी है। और देखिएगा जब आचार्य बृहस्पति इस तरह से खूबसूरत हों, सुंदर और दिव्य भाव में हथेली में बैठे हुए हों, एक दैवित्व लिए हुए हो, तो व्यक्ति नॉलेजेबल होता है, विद्वान होता है, आत्मज्ञानी होता है। ऐसे लोगों को निश्चित रूप से जो है अपार मान सम्मान मिलता है। जीवन में बहुत सारा सम्मान मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, गुरु देते हुए दिखाई दे रहे हैं। सड़क के किनारे से लेकर महलों की ऊंचाइयों तक हर जगह जावत तक को सम्मान मिलेगा, ये यहाँ पे बता रहा है। और देखिएगा जब बृहस्पति इस प्रकार से पुष्ट और सुंदर हो न, तो समस्याएँ सबके जीवन में आती हैं, चाहे वो भगवान ही क्यों ना हो, लेकिन व्यक्ति समस्याओं से बच जाता, जैसे वो आती है वैसे चले भी जाती हैं, मानी बहुत ज़्यादा जो है कष्टकारक नहीं होती है। तो ये आपकी हथेली में गुरु दे रहे हैं, देवताओं के गुरु बृहस्पति। और कहीं ना कहीं बृहस्पति इस रूप में हो और जब करियर और धन की रेखा ये फलित अवस्था में आ जाए तो शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, और आपका कानून का क्षेत्र है, आपका वाणिज्य का क्षेत्र है, ऐसे क्षेत्रों में व्यक्ति अनायास ही तरक्की को पाने बैठ जाता है। लेकिन थोड़ा अच्छे भोजन की चाह रखने वाला ऐसा व्यक्ति होता है और कभी-कभार हर समय खाते रहने की प्रवृत्ति भी ऐसे लोगों के अंदर आने बैठ जाती है, लेकिन नॉलेजेबल व्यक्ति होता है। तो ये चीज आपके अंदर यहाँ पे साफ तरह से दिखाई देती हुई नजर आ रही है। चाहे सांसारिक सुख हो चाहे पारिवारिक सुख हो, अच्छा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है, कर्व ले रही है हद से ज्यादा, और यहाँ पे जो है मिडिल फिंगर की तरफ ये आपके अंदर धार्मिक भावनाओं को जन्म दे रही है, ये आपके अंदर दयावान व्यक्तित्व को जन्म दे रही है। क्रूर किस्म का व्यक्तित्व नहीं रहेगा आपका, दया आपके अंदर रहेगी, ईश्वर के प्रति जो है बहुत ज्यादा विश्वास रहेगा, कहीं ना कहीं ईश्वर के प्रति जो है बहुत ज्यादा श्रद्धा भावना रहेगी। अच्छी चीज है ये। और परोपकार की भावना भी आपके अंदर इस उंगली के झुकाव की वजह से दिखाई दे रही है। मिडिल फिंगर भी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी, ये गलत है, ये नेगेटिव है। ऐसे लोगों को भाग्यवश अनायास कोई बहुत बड़ी चीज नहीं मिलती है। जो भी कुछ ये लोग जो है उन्नति करते हैं अपने जीवन में, स्वयं के मेहनत के बल पे करते हैं, और शनि के कारण बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही सफलता की ऐसे लोगों को प्राप्ति होती है। किसी भी चीज़ में सफल ये बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही होते हैं। ये आपकी हथेली में दिखाई दे रही है। ये यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है इस और झुकती हुई दिखाई दे रही है। व्यक्ति के अंदर व्यापारिक गुण ज़्यादा होते हैं, सेल्स और मार्केटिंग के गुण व्यक्ति के ज़्यादा होते हैं। हर किसी को अपना बना लेना, अपने पक्ष में कर लेना, ये चीज़ चाहे वाणी द्वारा हो चाहे किसी भी तरह से हो, अपने व्यवहार द्वारा हो, ऐसे व्यक्ति कर लेता है। ये भी आपके अंदर दिखाई देता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। और यहाँ पे देखें तो बृहस्पति से जो है आ, थोड़ा सा बड़ी जो है यहाँ पे ये उंगली दिखाई दे रही है। तो ये आपके अंदर जोखिम उठाने की आंशिक रूप से क्षमता दे रही है, रिस्क उठाने की क्षमता दे रही है और कहीं ना कहीं हिम्मती स्वभाव को जन्म दे रही है। यहाँ पे अगर सबसे छोटी उंगली देखी जाए, कनिष्ठा लिटिल फिंगर जिसे कहते हैं, ये सीधी खड़ी है लेकिन इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। यहाँ तक आपको नाखून बढ़ाने की जरूरत है, बहुत अच्छा फायदा अगर लेना है तो। तो जब ये पहले पूर्व तक नहीं पहुँचती है तो कहीं ना कहीं मनी मैनेजमेंट में हल्का सा कमी देता है, अकाउंटेबिलिटी में, कागजों के रख रखाव में और कई बार कम्युनिकेशन स्किल्स में भी हल्की कमी ये यहाँ पे देता है। तो इसको ख़त्म करने के लिए यहाँ तक आपको नाखून बढ़ाना है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। अंगूठा अगर देखा जाए तो ये पूर्व साफ सुथरा है, तो इच्छा शक्तियाँ अच्छी हैं और उनके लिए जो है मेहनत भी जारी है, इस चीज़ को बता रहा है। ये सेकंड पूर्व थोड़ा लंबा है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन इससे थोड़ा लंबा है। ये इस बात की ओर जो है इशारा कर रहा है कि आप एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाले लोगों में से एक हैं और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील भी हैं, लेकिन तार्किक हैं। हर विषय पे आप जो है तर्क करते हैं, ये भी यहाँ पे साफ तौर पे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे जो बीच में चिन्ह बन रहा है वो पूरा यव का साइन नहीं बन रहा है, ये इस तरह बन रहा है, यव का साइन नहीं है, तो इसका कोई महत्व नहीं रह गया। अगर ये पूरा यव का गोलाई लिए हुए बनता है और जैसा इसमें भी है तो इसका बहुत बड़ा महत्व होता है। धीरे धीरे बनेगा तो इसका महत्व हो जाएगा। व्यक्ति को संतान की तरफ से बहुत बड़ा सुख मिलता है, धन व्यक्ति के पास अनायास ही बहुत ज़्यादा आ जाता है और करियर व्यक्ति का बहुत बड़ा स्टेबल की ओर जाता है, स्टेबिलिटी आ जाती है। ये चीज़ बहुत अच्छी है।
यहाँ पे एक चीज छूट गई, देखें सूर्य पर्वत पे अगर आप देखेंगे इस तरह से जो है वर्ग का चिन्ह भी बन रहा है, सूर्य पर्वत पे चतुष्कोण बन रहा है, तो कहीं ना कहीं पचपनवें वर्ष के बाद ये अपना फल देगा। ये व्यक्ति को धन, मान, यश, पद और प्रतिष्ठा, यानी कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है जीवन की हर ऊंचाई पाने में सफल होता है और अपने पूरे समाज में जो है प्रसिद्ध होते हैं, सम्मान पाते हैं। और मैंने जिन हथेलियों में ये वर्ग का चिन्ह देखा है, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन काल में जो है कहीं ना कहीं व्यापार की तरफ जाते हैं और मल्टीपल सिटी में ऐसे लोगों का व्यापार होता है। एक जगह पे स्थिर नहीं होता व्यापार, कई सारी जगहों पे इनको जो है व्यापार में फायदा होता है। तो ये व्यापारी वर्ग का व्यक्तित्व भी ऐसे लोगों के अंदर होता है। एक बहुत सुंदर चीजें हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अभी पूरी तरह से उभरी नहीं है, लेकिन मरकरी माउंट पे पाँच विज्ञान की रेखाएँ अनवरत रूप से खड़ी दिखाई दे रही है और पुष्टता की ओर आ रही है। देखिएगा, ये कहीं ना कहीं जो है वैज्ञानिक दृष्टिकोण को दिखाता है और ये रेखाएँ, पाँच रेखाएँ बहुत श्रेष्ठ मानी जाती है, विज्ञान की रेखाएँ मानी जाती हैं। उच्च कोटि का नॉलेज रखने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा और ज्ञान में ये बहुत बड़ी वृद्धि कर देगी। और ऐसा जो जातक या जातिका होती हैं, जीवन काल में परिवार और समाज से हटकर जो है कुछ ऐसा करते हैं कि ऐसे लोगों को जो है, जिनके चलते ऐसे लोगों को पीढ़ी दर पीढ़ी याद रखा जाता है और ये पुष्ट होते हैं, बृहस्पति भी सुंदर होता है ना, तो कहीं ना कहीं जो है ऐसे लोग वैज्ञानिक दृष्टिकोण लिए हुए होते हैं, अनुसंधान करने वाले जैसे गुण ऐसे लोगों के अंदर आते हैं। खोजी प्रवृत्ति वाले आपने देखा होगा, जो वैज्ञानिक देखे होंगे आपने, उनकी हथेली में बुध पर्वत पे देखिएगा आप, जितने भी वैज्ञानिक या इससे संबंधित लोग होते हैं, हथेली में ये रेखाएँ सहज रूप से आपको देखने को मिल जाएँगी। तो ये आपकी हथेली में सर्वश्रेष्ठ रेखाएँ हैं, बहुत अच्छी रेखाएँ यहाँ पे जो है दिखाई दे रही हैं। अब चलते हैं आपकी कुछ और रेखाओं की तरफ। यहाँ पे अगर देखें, ये आपकी हृदय की रेखा है। अब ये रेखा किसी एक पर्वत पे नहीं जा रही है, कहीं ना कहीं जो है इस उंगली और इस उंगली के बीच में जा रही है और इसमें आचार्य बृहस्पति और शनि का प्रभाव पड़ रहा है।
दोनों का बलाबल आ रहा है। महत्वाकांक्षा को बता रहा है आपका कि आप बहुत बड़ी महत्वाकांक्षी हैं। आपकी सोच निरंतर आगे बढ़ने की हो रही है और गुरु का जब प्रभाव पड़ रहा है तो आपकी जो इच्छा है एक टॉप लेवल पे पहुँचने की हो रही है। लेकिन वहीं शनि का प्रभाव पड़ रहा है जिसके चलते आगे बढ़ने के लिए अगर किसी का इस्तेमाल करना पड़ेंगे तो आप हिचकिचाएँगे नहीं करेंगे। कोई हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े आप करेंगे, ये निश्चित है। मेहनत करनी पड़ी जी तोड़ मेहनत करेंगे, जुगाड़ लगाना पड़े जुगाड़ लगाएँगे, इन किन प्रकार जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे। ये यहाँ पे आपकी हृदय की लकीर बता रही है। अब दूसरी लकीर के ऊपर अगर हम चले, दूसरी लकीर आपकी क्या है कह रही है, आपकी जो है ये आपकी मस्तिष्क की रेखा है। ये बहुत अच्छी रेखा है, लेकिन कुछ मामलों में केवल और केवल अभी जो है सोच रहे हैं वो प्रैक्टिकल रूप से निखर के नहीं आ रहा। लेकिन क्रिएटिविटी आपके अंदर बहुत अच्छी है, क्रिएटिव है और कहीं ना कहीं यात्रा का लाभ आपको अपने जीवन में या तो मिला होगा या अब मिलेगा, लेकिन बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। हाँ, थोड़ा सा जो है कल्पना ज़्यादा आपके अंदर रह सकती है, सोचने की शक्ति ज़्यादा आपके अंदर रह सकती है, कल्पनाएँ आप बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, इस बात की और ये संकेत कर रही है। ठीक है, ये रेखा कोई जो है गलत नहीं है। जीवन की रेखा बहुत सुंदर तरीके से जीवन की रेखा है आपकी, पूर्ण तो गोलाई युक्त नहीं है लेकिन बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी है। जीवन में निरंतर उन्नति की निशानी है और जीवन की रेखा में कहीं ये दोष नहीं दिखाई दे रहा है कि जीवन के लिए कोई खतरा हो या कोई बहुत बड़ी लाइलाज बीमारी आपके अंदर हो, ये चीज़ नहीं दिखाई देती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। अब यहाँ पे अगर देखते हैं शायद ये एक रेखा ये भी हो आपकी, थोड़ा आभास हो रहा है, हथेली में साफ नहीं दिख रहा लेकिन आभास हो रहा तो है। ये रेखा बहुत अच्छी है। जैसे जैसे ये प्रगाढ़ रूप में आएगी आपको जीवन काल में दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। ये रेखा इंगित कर रही है आप में न तो प्रतिभा की कमी है न तो आप में बुद्धि की कमी है। बस आपको सिर्फ ये करना है, उस प्रतिभा और उस तीव्र बुद्धि का प्रयोग करना है। आपके अंदर सोचने और समझने की शक्ति विशेष रूप से है और ऐसी शक्ति है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आने वाले समय में आपका जो व्यक्तित्व है वो अच्छा खासा प्रभावशाली और निखर करके आने वाला यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और कहीं ना कहीं जो है मंगल की तरफ से आपको अच्छी चीज़ों का जो है प्रभाव पड़ेगा आपके जीवन पे, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
अब हम चलते हैं आपके जो है शनि पर्वत पे। देखो ये चीज़ हमने देख ली है। शनि पर्वत भी आपका ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा गलत नहीं है, सुंदर अवस्था में। लेकिन सूर्य पे सब कुछ बनते हुए भी सूर्य जो है यहाँ पे डाउन अवस्था में दिखाई दे रहा है। वर्तमान में जितने ज़्यादा आप प्रयास कर रहे हैं वो पूर्ण रूप से फलित नहीं हो रहे हैं, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। जो मेहनत, जो योजनाएं आप बना रहे हैं और जो परिश्रम आप कर रहे हैं उस हिसाब से पूर्णता की स्थिति में नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं उस स्थिति पे पहुंचने के लिए सभी दृष्टि से पारिवारिक, सामाजिक, करियर, धन, आपको सूर्य क्रिया की जरूरत है। और उस क्रिया को मैं आपको ऑडियो के माध्यम से आपके जो है व्हाट्सअप नंबर पे दे दूंगा, उसको जरूर करिएगा, बहुत बड़ा फायदा आपको जीवन में होगा। बुध आपका बहुत सुंदर है और ये जितना सुंदर होता है त्वचा को भी उतना ही सुंदर बनाता है, क्योंकि ये पैकेजिंग का मालिक है। व्यक्ति भी उतनी ज़्यादा सुंदर होता है, चाहे वो आदमी हो चाहे वो औरत हो। दूसरी बात, ये जितना सुंदर होता है वाणी की शक्ति बहुत अच्छी होती है, व्यक्ति अपने को जो है व्यक्त करने में सफल होता है और मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिरता हासिल करता है। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये गुण ज़्यादा व्यक्ति के अंदर आता है। परिस्थितियों को भली भांति समझना ये भी जो है इसके अंदर अंतर्गत आता है। और कहीं ना कहीं योजना बनाकर चलना व्यक्ति का गुण होता है। तो ये सारी चीज़ें आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन सूर्य को थोड़ा ठीक करना है, चंद्रमा को और निम्न मंगल को, इन चीज़ को ठीक करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। ऊपरी मंगल अच्छा है, जिसके कारण पराक्रम भी है, जिसके कारण एनर्जेटिक स्वभाव भी है और जिसके कारण एक शानदार व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है। स्टेबिलिटी की ओर यही आपको ले जा रहा है। देखा जाए तो मैंने पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से आपको आपके व्हाट्सएप नंबर पे दे रहा हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।